इस वीडियो में हम लोग ये डिस्कस करेंगे कि LAXMIKANT को दो या तीन दिन में कैसे ख़त्म करना है और क्या क्या टॉपिक्स है जो LAXMIKANT में इम्पोर्टेंट है और किस किस टॉपिक और किस किस यूनिट से UPSC हर साल क्वेश्चन पूछ रही है। तो सबसे पहले हम लोग कुछ पी वाई क्यूज देखेंगे, स्पेशली 2021, 22 और 20 के। इनके बेसिस पे हम लोग समझेंगे कि किस टाइप के वो लोग क्वेश्चन पूछ रहे हैं और फैक्चुअल क्वेश्चन कितने हैं, कंसेप्चुअल कितने आ, कितने क्वेश्चन हैं और किस टाइप से उन क्वेश्चंस को तैयार करना है। तो सबसे पहले अगर आप बिग, बिल्कुल बिगिनर हो देन एक बारी इलेवेंथ की एन सी ई आर टी आप पढ़ सकते हो। उसमें आपको बेसिक अंडरस्टैंडिंग मिल जाएगी कि कॉन्स्टिट्यूशन क्यों अडॉप्ट किया है, ब्यूरोक्रेसी क्या है, फेडरलिज्म क्या है और पीआरआई का क्या सिस्टम है। तो बेसिक जो पॉलिटी की अंडरस्टैंडिंग है वो आपको वहाँ से मिल जाएगी। और अगर आपने एक दो बार रिवाइज़ कर रखी है वो, वो बुक तो आप डायरेक्टली LAXMIKANT को रेफ़र कर सकते हो। अब LAXMIKANT को मतलब एज ए सोर्स पॉलिटी को क्यों रेफ़र करना चाहिए, बिकॉज क्या है कि आपको पूरा एक तो उन्होंने ऑलमोस्ट बुक कॉन्स्टिट्यूशन को रेफ़र करके बनाई है और दूसरा ये है कि आपको सब कुछ सारा पॉलिटी के रिलेटेड मटेरियल LAXMIKANT में मिल जाएगा। तो ये है कि एक अल्टीमेट सोर्स है और अराउंड जो हर साल around 15 plus minus two question आ रहे हैं, मतलब कभी सत्रह अठारह जा रहे हैं तो कभी बारह तेरह क्वेश्चन है, जैसे इस बार बारह क्वेश्चन आए थे 2022 में, तो अराउंड बारह में से दस क्वेश्चन तक अपने LAXMIKANT में से हो सकते हैं। तो उसमें हम लोग आ, ये समझेंगे कि किस फैक्चुअल क्वेश्चन कौन से हैं, किस टाइप से उसको पढ़ना है, कंसेप्चुअल क्वेश्चन में क्या अप्रोच होनी चाहिए। और दूसरा ये है कि LAXMIKANT एनफ है, तो आई थिंक मतलब कोई मार्केट में दूसरा सोर्स नहीं है जो पॉलिटी को कम्प्लीटली एक कम्प्लीटली पॉलिटी की अंडरस्टैंडिंग आपको दे सकते हो। और LAXMIKANT में ये है कि ऑलमोस्ट हर चीज़ COVER हो जाएगी और कुछ करंट के रिलेटेड अपडेट है तो वो न्यूज़पेपर के थ्रू ही करनी पड़ेगी। टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन पंद्रह plus two minus two around basic एक आइडिया आप तेरह तेरह से लेकर अठारह तक क्वेश्चन रहते हैं हर साल ही। अब हम लोग ये दो हज़ार इक्कीस, बीस और बाईस के पेपर्स हैं, इनके बेसिस पे हम लोग नेचर ऑफ द क्वेश्चन समझेंगे कि किस टाइप से क्वेश्चन आ रहे हैं। मतलब कुछ क्वेश्चन फैक्चुअल हो रहे हैं, कुछ क्वेश्चन कंसेप्चुअल है। जैसे ये क्वेश्चन है, ये डीपीएसपी का क्वेश्चन है और ये मोर ऑफ कंसेप्चुअल क्वेश्चन है, not more of factual question. इसको आप एक बार देख लेना कि किस टाइप के क्वेश्चन फैक्चुअल है और किस टाइप के कंसेप्चुअल है, और फिर उनको उसके बाद में हम लोग ये डिस्कस करेंगे कि LAXMIKANT को कैसे आप अच्छे से पढ़ सकते हो ताकि अगर बारह तेरह क्वेश्चन आए तो दस ग्यारह आप सही कर सकते हो। आ, ये क्वेश्चन है, ये ऑलमोस्ट दोनों है, फैक्चुअल भी है कहीं कहीं और कहीं थोड़ा बहुत कंसेप्चुअल भी है। This question is totally factual है, तो ये भी LAXMIKANT से हो जाता। ये क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन पूछा है उन्होंने 2020 में। अब ये क्वेश्चन कंसेप्चुअल क्वेश्चन है। कंसेप्चुअल क्वेश्चन मतलब उन्होंने ब्यूरोक्रेसी को एज ए कंसेप्ट दिया है कि एग्जैक्टली मीनिंग क्या है ब्यूरोक्रेसी का। तो इन क्वेश्चन को हैंडल करने के लिए जैसे ये है, <clears throat> ये क्वेश्चन है कि प्रीएम्बल क्या है, तो ये क्वेश्चन कंसेप्चुअल क्वेश्चन है।
इन क्वेश्चन को हैंडल करने के लिए आपको बियॉन्ड the LAXMIKANT थोड़ा बहुत सोचना पड़ेगा कि जब जुडिशरी कुछ किसी <clears throat> किसी आर्टिकल को या किसी कॉन्स्टिट्यूशनल एंगल को अगर इंटरप्रेट कर रही है तो उस टाइम प्रियम्बल का एक यूज़ कर सकती है, नहीं कर सकती है। अब ये जो ये क्वेश्चन है ये आपको आपके अंडरस्टैंडिंग के बेस्ड पे होगा। ये डिट्टो LAXMIKANT में आपको कहीं नहीं मिलेगा, बट ये कि अगर आप एक टॉपिक को अच्छे से समझ पा रहे हो कि प्रियम्बल को क्यों डाला है, लीगल इंटरप्रिटेशन हो सकता है नहीं हो सकता, तो उसके बेसिस पे ये क्वेश्चन है। ये question more of conceptual question है। अब ये क्वेश्चन है पार्लियामेंट्री सिस्टम, I think वो हर ऑल्टरनेटिव ईयर पे पूछ रहे हैं कि पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी क्यों अडॉप्ट करी है, डेमोक्रेसी का सुपीरियर वर्च्यू क्या है, <clears throat> या कैबिनेट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट के क्या बेनिफिट्स है, ब्यूरोक्रेसी क्या है, फेडरलिज्म क्या है, पी आर पंचायती राज को अडॉप्ट करने का एक फंडामेंटल ऑब्जेक्टिव क्या है इंडिया का। तो इस टाइप के क्वेश्चन कंसेप्चुअल क्वेश्चन है और कंसेप्चुअल क्वेश्चन के लिए you have to think on your own. मतलब इन क्वेश्चन को आप LAXMIKANT से ट्रेस नहीं कर सकते, बट ये है कि आपको एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग LAXMIKANT से मिल जाएगी, उसके बियॉन्ड आप उस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो। ये क्वेश्चन है, ये I think, uh, factual है, मोर ऑफ LAXMIKANT से आपको मिल जाता। अब ये क्वेश्चन है, ये भी मोर ऑफ, uh, फैक्चुअल है, बट सेकंड स्टेटमेंट थोड़ा कंसेप्चुअल है कि जुडिशियल रिव्यू एक्सप्लिसिटली कॉन्स्टिट्यूशन में है नहीं है। अब ये जो इस टर्म का मतलब क्या है कि एक्सप्लिसिट है या इम्प्लिसिट है, तो you know कि कहीं भी जुडिशियल रिव्यू मेंशन नहीं है। तो यहाँ पे भी आपको ध्यान रखना है कि जो लैंग्वेज का गेम है वो भी मैटर करता है ऑप्शन में। अ, दूसरा ये बेसिक स्ट्रक्चर LAXMIKANT से हो जाता। <clears throat> अब ये क्वेश्चन कंसेप्चुअल क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन I think तीन बार आया हुआ है, एक पंद्रह में, अगेन, अ, ट्वेंटी में, ये ट्वेंटी का एंड ट्वेंटी वन में फिर से। तो इन टाइप के क्वेश्चन के लिए क्या करना है कि ये more of understanding based question है, तो इनके लिए आप LAXMIKANT को रेफर करने के बाद थोड़ा बहुत, अ, उस पर एक <clears throat> debate kind of दे सकते हो या फिर कुछ, अ, अंडरस्टैंडिंग बेस्ड आपको डेवलप करनी पड़ेगी। फॉर एग्जांपल कि, अ, इंडिया में फेडरलिज्म क्यों है, उसका एग्जैक्ट फेडरलिज्म है क्या, क्यों लेके आए, पंचायती राज क्यों लेके आए, पार्लियामेंट्री ऑफ फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट को क्यों अडॉप्ट किया, प्रेसिडेंशियल क्यों नहीं किया, इन सब टॉपिक पे सोचना पड़ेगा, तब जाके इस टाइप के क्वेश्चन हटेंगे, क्वेश्चन बनेंगे। और इसमें एलिमिनेशन भी लगा सकते हो आप, मतलब एक एक्सटेंट तक, बट इस टाइप के क्वेश्चन में आपको मोर ऑफ, uh, कंसेप्ट पार्ट पे फोकस करना है। ये भी मोर ऑफ कंसेप्ट था, बट ये इजी क्वेश्चन था, हो जाता। uh, ये क्वेश्चन है राज्यसभा, ये फैक्चुअल क्वेश्चन है। uh, ये क्वेश्चन है, ये भी फैक्चुअल है कि आर्टिकल सेवनटीन, ये आपका LAXMIKANT से हो जाता। ये भी फैक्चुअल है, LAXMIKANT से हो जाता। हाँ, ये भी फैक्चुअल है, LAXMIKANT से हो जाता। ये भी फैक्चुअल है, ये थोड़ा सा कंसेप्चुअल है, उन्होंने डायरेक्टली नहीं दिया कि थ्री हंड्रेड ए में, बट उन्होंने थोड़ा सा घुमा के दिया कि लीगल राइट है या कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है। तो ये आपका, अब जैसे उन्होंने सिक्सटीन में एक क्वेश्चन दिया था राइट टू वोट, तो उसके बेसिस पे you need to understand कि कॉन्स्टिट्यूशनल राइट क्या होते हैं, लीगल राइट्स क्या होते हैं, फंडामेंटल राइट्स क्या होते हैं और नेचुरल राइट्स क्या होते हैं। तो जितने भी पी वाई क्यूज़ में कुछ टर्म्स है, जैसे liberty they are asking again and again, मतलब लिबर्टी क्या है, लिबर्टी पॉजिटिव लिबर्टी क्या है, नेगेटिव लिबर्टी क्या है, और, अ, एक लिबरल डेमोक्रेसी में जो राइट्स है उसको कौन सेफ गार्ड करता है। जैसे ये इक्कीस में क्वेश्चन था, तो इस टाइप के क्वेश्चन में आपको कंसेप्ट को डेवलप करना पड़ेगा। लिबर्टी एज ए कंसेप्ट आपको अंडरस्टैंड करना पड़ेगा, फ्रेटर्निटी एज ए कंसेप्ट आपको अंडरस्टैंड करना पड़ेगा, फ्रीडम और लिबर्टी में क्या फ़र्क है, इन सब कंसेप्ट को आपको अच्छे से समझना पड़ेगा, then ये क्वेश्चन हो पाएंगे। और ये पीवाईक्यू के थ्रू आप कर सकते हो, क्योंकि लिबर्टी इज़ द कंसेप्ट उन्होंने ऑलमोस्ट आई थिंक सात आठ बार पूछा है पिछले दस पंद्रह साल में। तो आप उस टॉपिक को अच्छे से करो। एन सी ई आर टी में भी लिबर्टी की डेफिनेशन वगैरह उस कंसेप्ट को बहुत अच्छे से समझाया हुआ है। ट्वेल्थ की एन सी ई आर टी आप एक बारी कंसेप्ट, कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग के लिए उसको रेफर कर सकते हो इफ़ टाइम परमिट्स। ये फैक्चुअल क्वेश्चन है, आ, ये सेम क्वेश्चन डिटो रिपीटेड है, ये आपको LAXMIKANT से मिल जाता, फैक्चुअल क्वेश्चन है। <clears throat> ये स्टेट की डेफिनेशन है, ये, आ, करंट का क्वेश्चन है, तो आप इसको करंट के हिसाब से कर सकते हो। ये आपको LAXMIKANT से मिल जाता है। ये सेम क्वेश्चन लिबर्टी का कंसेप्ट। तो कुछ क्वेश्चन कंसेप्ट के बेसिस पे आ रहे हैं और कुछ क्वेश्चन फैक्चुअल से। आ, ये फैक्चुअल क्वेश्चन है, ये भी फैक्चुअल है, ये क्वेश्चन करंट का है। आपको इंडियन एक्स, एक्सप्लेन पेज पे आपको लगभग ये सारे टर्म्स मिल सकते हैं, बिकॉज पिछले दो तीन सालों में UPSC थोड़ा सा पॉलिटी में LAXMIKANT के बियॉन्ड डिविएट कर रही है। जैसे ये क्वेश्चन है, प्रिजनर रिफॉर्म्स का क्वेश्चन है, इस बार उन्होंने लॉ कमीशन के रिगार्डिंग कुछ पूछा था, एडवोकेट्स और ऐसा कुछ करके था, वो भी क्वेश्चन बिट डिविएट था, बट ये क्वेश्चन आपको करंट से मिल जाएंगे। ये क्वेश्चन रिपीटेड भी और फैक्चुअल है, आ, ये क्वेश्चन भी थोड़ा डिविएट है, करंट से हो जाता। ये क्वेश्चन बिट डिविएट है, बट ये सारे क्वेश्चन आई थिंक मतलब स्किप करने वाले होते हैं, बिकॉज इतनी डेप्थ में सब कुछ पढ़ना is not possible for us. ये क्वेश्चन, ये, ये भी आई थिंक LAXMIKANT से आपका हो जाता। फिर ये क्वेश्चन LAXMIKANT से हो जाता है। ये क्वेश्चन ईजी है, राइट टू प्राइवेसी। ये है ट्वेंटी ट्वेंटी टू का पेपर, ये भी LAXMIKANT से हो जाता आपका। ये LAXMIKANT से, यही क्वेश्चन, ये एक थोड़ा सा डिविएट क्वेश्चन था, ये हो जाता ऑलमोस्ट। ये क्वेश्चन रिपीटेड था, ये फैक्चुअल है और रिपीटेड है। ये क्वेश्चन फैक्चुअल है, LAXMIKANT से हो जाता। ये LAXMIKANT से हो जाता, बहुत बार पूछा है। ये क्वेश्चन LAXMIKANT से हो जाता, आ, ये भी हो जाता क्वेश्चन LAXMIKANT से, फैक्चुअल क्वेश्चन है। ये डिप्टी स्पीकर का है, तो आई थिंक दो तीन बार ऑलरेडी पूछ चुके हैं और LAXMIKANT में अच्छे से दिया हुआ है, यहाँ से हो जाता। <clears throat> शेड्यूल बहुत इंपॉर्टेंट है, फिफ्थ फिफ्थ और सिक्स्थ और टेंथ शेड्यूल, ये तीनों तो बहुत इंपॉर्टेंट है बिकॉज इनके ऑलमोस्ट इन्होंने सात आठ क्वेश्चन पूछे हुए। नाइन्थ भी इंपॉर्टेंट है, बट नाइन्थ का भी एक बार ही क्वेश्चन आया। अब जो कोर पार्ट है कि LAXMIKANT को COVER कैसे करना है, अभी तक हमें ये समझ आया कि किस टाइप के क्वेश्चन आ रहे हैं। <clears throat> मतलब पास्ट थ्री इयर्स में कुछ क्वेश्चन फैक्चुअल्स भी है और कुछ क्वेश्चन कंसेप्चुअल है। तो कंसेप्चुअल के, के लिए आपको LAXMIKANT के थोड़ा सा बियॉन्ड जाके सोचना पड़ेगा सब चीज़ों को एक बारी, और फैक्चुअल आपको ऑलमोस्ट LAXMIKANT से हो जाएगा। अब इसमें इंपॉर्टेंट क्या है LAXMIKANT में, क्योंकि दो तीन दिन <clears throat> उसको कंप्लीट करने के लिए यूनिट की जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है उस पर आप अच्छे से फोकस करो, और जो नहीं पूछ रहे हैं उनको आप अवॉइड कर सकते हो। अब जैसे ये पार्ट है, पार्ट वन है, ये इंडेक्स है LAXMIKANT का जो लेटेस्ट सिक्स्थ वर्जन है। अब देखना ये जितने भी टॉपिक्स है, आई थिंक इलेवन टॉपिक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। फॉर एग्जांपल उन्होंने बेसिक स्ट्रक्चर को ट्वेंटी ट्वेंटी में पूछा है। अमेंडमेंट को 2013 में पूछा है 2022 में फिर से पूछा है। फंडामेंटल ड्यूटीज़ को ऑल्टरनेटिव ईयर पे पूछ रहे हैं। डीपीएसपी को I think हर साल पूछ रहे हैं। फंडामेंटल राइट का जैसे राइट टू प्राइवेसी है आर्टिकल सेवनटीन था <clears throat> article fourteen है आर्टिकल ट्वेंटी फोर है, ये क्वेश्चन आया हुआ है। सिटीजनशिप का लेटेस्ट 2021 में आया हुआ है। यूनियन एंड इट्स टेरिटरी ये आप लीव कर सकते हो because इसका कोई क्वेश्चन अभी तक आया नहीं है तो इसको आप स्किप कर सकते हो। प्रीएम्बल बहुत इंपॉर्टेंट है एवरी ईयर एक फैक्चुअल एक कंसेप्चुअल क्वेश्चन आ रहा है। ये आप salient feature of the constitution ये आप एक बारी इसको लीव कर सकते हैं because ये ब्रॉड टॉपिक है और इतना ब्रॉड आपको एक एक बारी पढ़ने के बाद अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी। मेकिंग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ये इंपॉर्टेंट है और हिस्टोरिकल बैकग्राउंड में जितने भी एक्ट है स्पेशली नाइनटीन नाइनटीन ये नाइन वाला नाइनटीन थर्टी फाइव और नाइनटीन ज़ीरो नाइन ये तीनों एक्ट बहुत इंपॉर्टेंट है because alternatively ये ये तीनों एक्ट हर साल ये लोग दे रहे हैं। अब इसमें क्या करना है कि ये जो बिगनिंग में इलेवन यूनिट्स है इसमें आप एक थर्ड वाली स्किप कर सकते हो, एक आप आ, ये सिक्स्थ वाली स्किप कर सकते हो, एक फिफ्थ वाली, क्योंकि सिक्स्थ पिछली बार सिटीजनशिप बहुत न्यूज़ में था सी ए की वजह से, तो इसलिए उन्होंने एक क्वेश्चन पूछ लिया था। बाकी सिटीजनशिप से अभी तक कोई क्वेश्चन आया नहीं है UPSC में, मतलब एक क्वेश्चन आया था इस बार पिछले दस साल के उस पेपर्स में। तो इन तीन यूनिट्स को आप लास्ट में करना, three and fifth and sixth, क्योंकि थर्ड फिफ्थ और सिक्स्थ में तो इन्होंने हार्डली मतलब ये लोग क्वेश्चन पूछ रहे हैं एक भी, तो पहले इन सबको कर लेना, उसके बाद इस पर फोकस कर रहा हूँ। इसमें ये कि ये जो इलेवन टॉपिक्स है पार्ट वन के, इसमें से अराउंड आपके seven to eight question every year बन रहे हैं। तो और इसमें most of the portion factual भी है और थोड़ा बहुत कंसेप्चुअल है, मतलब प्रीएम्बल हो गया और बेसिक स्ट्रक्चर है और अमेंडमेंट है, ये थोड़े बहुत कंसेप्चुअल पोर्शन है, वो आपको डेवलप करने पड़ेंगे, बाकी ऑलमोस्ट LAXMIKANT से हो जाएगा। तो इस पोर्शन को आपको पूरा एक दिन डिवोट करना है। पहले दिन आपको ये सब पढ़ना है कि कॉन्स्टिट्यूशन कैसे बना है, उसके क्या प्रीएम्बल क्या है, प्रीएम्बल में क्या क्या चीज़ें पहले थी, बाद में क्या एड ऑन हुई है, वो पार्ट है नहीं है, लीगल इंटरप्रिटेशन में यूज़ हो सकता नहीं हो सकता, तो दोनों एंगल से देखना है, एक फैक्चुअल और दूसरा कंसेप्चुअल। फिर आप फंडामेंटल राइट्स पे आ जाओ तो वो लोग इतना ब्रॉड डीप में जा नहीं रहे हैं, मतलब <clears throat> कंपोनेंट नहीं पूछ रहे हैं, जनरली ब्रॉड से पूछ रहे हैं कि आर्टिकल सेवनटीन में क्या है, ट्वेंटी टू में क्या है, थर्टी टू में क्या है, या फिर थर्टी में क्या है, या फिर वो लोग एक बेसिक दे देंगे आर्टिकल फोर्टीन में क्या है। तो ब्रॉड सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट्स वगैरह वो लोग नहीं जा रहे हैं, तो आप ऊपर से इनकी अंडरस्टैंडिंग रख सकते हो। डीपीएसपी वो लोग एक कंसेप्चुअल क्वेश्चन और एक फैक्चुअल क्वेश्चन ऑल्टरनेटिव ईयर पे दे रहे हैं, तो उसको आप एक बारी अच्छे से जितने भी अमेंडमेंट्स हैं और जितने भी आर्टिकल्स हैं उनको एक बारी गो थ्रू कर लेना अच्छे से। हाँ, फंडामेंटल ड्यूटीज़ ग्यारह है तो वो आप अच्छे से एक बारी उनको मतलब मगअप कर लेना, because they are asking again and again. Amendment है इसमें I think दो तीन कुछ फैक्चुअल टर्म्स हैं, वो आप एक बारी देख लेना। बाकी basic structure of the constitution, basic structure का more of conceptual in nature है, तो आप एक बारी इसको देख लेना। तो ये <clears throat> जो बिगनिंग के इलेवन टॉपिक्स हैं, I think these are the most important. यहाँ से सेवन टू एट क्वेश्चन लगभग बन रहे हैं एवरी ईयर, तो इनको आप पूरा एक दिन डिवोट करो और इन सबको अच्छे से करना है।
फिर पार्ट टू में ये कंसेप्चुअल पोर्शन है तो इसको एक बार गो थ्रू कर लेना, ये कंसेप्चुअल है, इसको कर लेना। और ये तीनों टर्म है centre state relation inter state और इमरजेंसी इमरजेंसी में स्पेशली वो लोग स्टेट या प्रेसिडेंट रूल का पूछ रहे हैं, वो भी न्यूज़ में था इसलिए पूछा है एक दो बार क्वेश्चन। तो इन टॉपिक्स में आप <clears throat> इलेवन और थर्टीन ट्वेल्व और थर्टीन यूनिट इंपॉर्टेंट है। फोर्टीन, फिफ्टीन और सिक्सटीन को आप स्किप कर सकते हो। उसमें सिक्सटीन में आप प्रेसिडेंट रूल को अच्छे से पढ़ सकते हो कि इसमें क्या क्या प्रोविज़न है, कब लगा कब लगा सकते हैं, कौन सा आर्टिकल है, क्या सेंटर की ड्यूटीज़ है और क्या स्टेट की ड्यूटीज़ है वगैरह, जो थोड़ा कंसेप्चुअल और फैक्चुअल दोनों है। तो इन फोर्टीन, फिफ्टीन और सिक्सटीन यूनिट को एक एक्सटेंट तक आप स्किप कर सकते हो प्री के लिए, because they are not asking question from this this particular topics. अब ये है I think second most important part LAXMIKANT का ये। इसमें क्या करना आपको, प्रेसिडेंट का सब देखना है, फैक्चुअल से लेके कंसेप्चुअल तक कि इलेक्शन में कौन कौन पार्टिसिपेट करता है, पार्डनिंग पावर क्या है, कॉन्स्टिट्यूशनल डिस्क्रिप्शन है नहीं है, इन सब का प्रेसिडेंट। और प्रेसिडेंट को कंपेयर भी करना है यूएस के प्रेसिडेंट से और इन सबसे, ताकि थोड़ी अंडरस्टैंडिंग भी डेवलप हो सके। ये जो यूनियन एग्जीक्यूटिव है, वीपी और पी प्रेसिडेंट, उन दोनों को अच्छे से करना है। Prime minister, central council of minister, cabinet committees, parliament, parliamentary committees, in topics को सत्रह टू तेईस इनको बहुत अच्छे से करना है, because they are asking around four to five question from this segment. कभी वो प्रेसिडेंट का पूछेंगे, फॉर एग्जांपल इस बार जैसे वाइस प्रेसिडेंट का इलेक्शन हुआ तो एक बार आप इनका जो इलेक्शन का प्रोसीजर है, रिमूवल का प्रोसीजर है, क्या उनकी पावर्स होती है, ड्यूटी क्या है, वो सब कुछ अच्छे से देख लेना, because वो लोग पूछ सकते हैं। जैसे प्रेसिडेंट का उन्होंने क्वेश्चन I think सत्रह या सोलह में पूछा था, उसी साल प्रेसिडेंट अपॉइंटमेंट हुआ था प्रेसिडेंट का। तो जो भी न्यूज़ में है इनके रिलेटेड वो अच्छे से देख लेना। आप इसमें क्या स्किप कर सकते हो, पार्लियामेंट्री फॉर्म नहीं पूछ रहे हैं, ग्रुप भी इंपॉर्टेंट नहीं है। अब सुप्रीम कोर्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। ये लोग क्या कर रहे हैं कि आइदर पार्लियामेंट या जुडिशरी, इन दोनों में कभी जैसे पार्लियामेंट के चार क्वेश्चन दे दिए, जुडिशरी के दो दिए, कभी जुडिशरी के अगर उन्होंने चार दे दिए तो पार्लियामेंट के दो क्वेश्चन, तो around four to five question इस दोनों सेगमेंट से आ रहे हैं। तो आपको क्या करना है कि एक तो जुडिशरी को अच्छे से करना है, स्पेशली सुप्रीम कोर्ट को। ये तीनों स्किप कर सकते हो क्योंकि ये तीनों मेंस के टॉपिक है। P I L, judicial activism और judicial review, I think pre के लिए काम के नहीं है। इन दोनों को स्किप कर सकते हो, twenty fourth and twenty fifth, twenty seven, twenty eighth और ट्वेंटी नाइन, बाकी इसमें सब इंपॉर्टेंट है। इनको आप four to five time revise करो, because ये क्वेश्चन है जो लेजिस्लेचर और एग्जीक्यूटिव का पार्ट है और I think ये सबसे इंपॉर्टेंट सेगमेंट है डेमोक्रेसी के, तो इनको बहुत अच्छे से करके जाना है, इनका फैक्चुअल और इनका कंसेप्चुअल दोनों पार्ट। अब है ये फोर्थ यूनिट है, इसमें एक थर्ड यूनिट और है, उसमें ये करना है कि आपको स्पेशली उसमें आ, जो लोअर जुडिशरी है उसमें जैसे हाई कोर्ट है लोक अदालत है, ग्राम न्यायालय है, फैमिली कोर्ट्स हैं, उनको अच्छे से करना है। मतलब जो जुडिशरी वाला पोर्शन है वो पूरा ढंग से करना है। उसके बाद उसके बाद बचा है आई थिंक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज़ का। तो कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज़ में जनरली वो लोग नहीं पूछ रहे मतलब एक बार अभी तेरह से लेके बाईस तक उन्होंने एक बारी इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का पूछा था, वो भी I think five member body करके दिया था। वो स्टेटमेंट अगर आप हटाते तो वो क्वेश्चन बन जाता। बट जनरली ये लोग प्री में नहीं पूछ रहे हैं ना, तो अभी तक आई थिंक कैग का पूछा है कभी तेरह के बाद, ना किसी और कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी का पूछा। अटर्नी जनरल उनके लिए फेवरेट है, वो लोग पूछ रहे हैं, तो आप अटर्नी जनरल को एक बार ही देख लेना। बट कॉन्स्टिट्यूशनल टर्म्स का बेसिक आइडिया हो आपको। इस बार जैसे सुप्रीम कोर्ट ने अभी आ, उनके अपॉइंटमेंट प्रोसीजर पे रूलिंग दी है, तो उसको इसके लिए ये जो ईसीआई है वो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो उसके आप जो भी कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस वगैरह है उनको आप एक बार ही अच्छे से देख लेना। तो कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी में जो भी न्यूज़ में है उनको एक बार ही थोड़ा बहुत देख लेना, बाकी इतना इंपॉर्टेंट प्री के पर्सपेक्टिव से है नहीं। लास्ट वाला पोर्शन है तो इसमें आई थिंक यूटी बहुत कम, कभी पूछा ही नहीं है, तो आप इसको स्किप कर सकते हो। ये शेड्यूल ट्राइब, इसमें स्पेशली फिफ्थ और सिक्स शेड्यूल, तो ये इतना टाइम नहीं लगेगा, इसको एक बार ही देख लेना कि फिफ्थ शेड्यूल में कौन से स्टेट्स हैं और फिफ्थ में क्या है, उनके क्या क्या प्रोविजंस है और क्या क्या डिफरेंसेस है। तो ये हो गया ये पोर्शन। अब आपको क्या करना है कि जो इम्पोर्टेंट है, जैसे ये बिगनिंग के चैप्टर्स, उसमें आप third fifth and six skip कर सकते हो, बाकी सबको अच्छे से करना है। ये हो गया सेकंड पार्ट, इसमें आपको ट्वेल्व एंड थर्टीन करना है, बाकी स्किप कर सकते हो। ये हो गया थर्ड पार्ट, इसमें आपको आ, सुप्रीम कोर्ट को करना है, ट्वेंटी सेवन्थ, ट्वेंटी एट्थ और ट्वेंटी नाइन्थ, ये तीनों टॉपिक आप लीव कर सकते हो बिकॉज नहीं पूछ रहे हैं वो लोग प्रीलिम प्री में। Twenty fourth and twenty fifth ये फॉर्म्स और ग्रुप्स ये भी नहीं पूछ रहे हैं। ऊपर वाले ये सारे टॉपिक इंपॉर्टेंट है, ये लेजिस्लेटिव और एग्जीक्यूटिव है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको अच्छे से देखना। और इसका स्टेट्स में भी देखना है, जो स्टेट्स में गवर्नर है, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है, सीएम है, उन सबको देखना है। मतलब ये सेंटर का एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेटिव है, ये आपको स्टेट का सेंटर और लेजिस्लेटिव दोनों देखना है अच्छे से, ठीक है। ये हो गया। उसके बाद आपको देखना है यूटी में, यूटी स्किप कर सकते हो। शेड्यूल ट्राइब में ये देखना है कि फिफ्थ और सिक्स शेड्यूल में क्या क्या फ़र्क है और क्या क्या प्रोविजन है। अब आता है फाइनली, अब कुछ जो फैक्चुअल नॉलेज वाले क्वेश्चन थे वो आपको मगअप ही करने पड़ेंगे। जैसे ये आर्टिकल वन फोर्टी टू का उन्होंने नाइनटीन में क्वेश्चन पूछा था एक। उसके बाद अमेंडमेंट प्रोसीजर का ये कुछ फैक्चुअल क्वेश्चन होते हैं। कंसेप्चुअल वाले जैसे डेमोक्रेसी क्यों अडॉप्ट की है, पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट क्यों की है, प्रेसिडेंशियल क्यों की है, तो वो कंसेप्चुअल क्वेश्चन है और वो एक मोमेंट के बाद अंडरस्टैंडिंग के बेसिस पे आपके डेवलप होंगे। ब्यूरोक्रेसी का जैसे क्वेश्चन था, फेडरलिज्म का क्वेश्चन पूछते हैं, पीआरआई का पूछते हैं, प्रीएम्बल है, लिबर्टी है, liberty is the most favourite topic of UPSC, तो इसको आप ट्वेल्थ की एनसीईआरटी से एक बार अच्छे से कर लो। तो ये हो गया सब इतना। अब इनको क्या करना है कि दो टाइप के क्वेश्चन आ रहे हैं, एक कंसेप्चुअल और एक फैक्चुअल।
तो इन दोनों को अच्छे से प्रिपेयर करना, तब जाके आपका अराउंड अगर बारह क्वेश्चन पूछ रहे हैं तो दस से ग्यारह क्वेश्चन सही हो जाएंगे, ठीक है। अब apart from LAXMIKANT, I think LAXMIKANT एक एक्सटेंट तक एनफ है, बट एक दो तीन, दो या तीन क्वेश्चन लगभग वो लोग आ, कुछ डिविएट कर रहे हैं। जैसे प्रिजनर रिफॉर्म्स का पूछा था क्वेश्चन ट्वेंटी वन में, जुडिशियल कस्टडी का क्वेश्चन पूछा था ट्वेंटी वन में। तो आप जो एक्सप्लेन्ड पेज आता है एक इंडियन एक्सप्रेस में, उसको अगर आप पढ़ रहे हो डेली तो अच्छी बात है, नहीं तो आपको कहीं मिल जाएगा तो एक बार गो थ्रू कर सकते हो कि पॉलिटी के रिलेटेड क्या क्या चीज़ें हैं, बिकॉज वो लोग पॉलिटी के रिलेटेड यहाँ से दे रहे हैं। बाकी पी वाई क्यूज़ हैं, दे आर द अल्टीमेट, उनको एक बार गो थ्रू कर लेना कि पी वाई क्यूज़ में क्या क्या है। स्टेट और सेंटर एग्जीक्यूटिव हो गया, लेजिस्लेचर हो गया, उसके बाद जुडिशरी हो गई स्टेट लेवल और सेंट्रल लेवल पे, और उसके बाद जो इनिशियल के ग्यारह चैप्टर है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इतना ही LAXMIKANT में करना, और हार्डली आपका दो से तीन दिन लगेगा। पहले दिन आपको जो बिगनिंग के इलेवन यूनिट्स हैं उनको ख़त्म करना है, दूसरे दिन में आपको ये करना है कि जो एग्जीक्यूटिव है सेंटर और स्टेट दोनों पे, और तीसरे में और लेजिस्लेशन हो गया, लेजिस्लेचर, ये सेंटर और स्टेट दोनों का, उसके बाद आपका जुडिशरी, ये दूसरे दिन इतने टॉपिक। अब इनको आपको अच्छे से देखना है कि पहले दिन ये इलेवन यूनिट्स हो गई, उसमें भी दो तीन आप स्किप कर सकते हो। फिर आपको नेक्स्ट डे एग्जीक्यूटिव, लेजिस्लेचर और जुडिशरी, इन तीनों को करना है। जो फैक्चुअल कुछ चीज़ें होती है फैक्चुअल होगी तो उनको आप एक बारी शॉर्ट नोट्स बना दो, नोट डाउन कर दो। बाकी कंसेप्चुअल चीज़ें हैं तो वो आप ऑन द स्पॉट ही बना लोगे। और लास्ट में है फाइनल कंक्लूजन ये है कि आपको फोर टू फाइव रिवीजन दे के जाओ LAXMIKANT के, और वो करने के लिए, और वो भी फोर टू फाइव रिवीजन ये है ना कि आपको बीस से पच्चीस टॉपिक करने हैं, पूरी LAXMIKANT नहीं करनी है। जो इंपॉर्टेंट है, जो वो लोग बार बार पूछ रहे हैं, उन्हीं को करके जाओ और उन्हीं पे ही फोकस रखना है। लास्ट में हो गया पी वाई क्यू। तो अगर आप P Y Q plus LAXMIKANT plus थोड़ा बहुत आपका लॉजिक, अब लॉजिक कैसे लगेगा वो आ, जैसे पहले वीडियोज़ में हमने डिस्कस किया था कि आ, कैसे कैसे हम लोग पॉलिटी में क्या क्या लॉजिक लगेगा। जैसे वो लोग बार बार ही दे रहे हैं कि this term is defined in the constitution, तो कॉन्स्टिट्यूशन में जनरली चीज़ें डिफाइंड नहीं है, तो आपको लॉजिक भी बिल्ड करना पड़ेगा LAXMIKANT से, फैक्चुअल और कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग बिल्ड करनी पड़ेगी और पी वाई क्यू। तो इस बेसिस पे है कि अगर तेरह चौदह क्वेश्चन आ रहे हैं तो अराउंड आप बारह से लेके बारह ग्यारह क्वेश्चन तक आप निकाल सकते हो। तो अब फाइनल चीज़ ये है कि आपको LAXMIKANT पढ़नी है तो उसमें भी जो इंपॉर्टेंट चीज़ें उनको पढ़ना है, बाकी सब चीज़ें आप रिपीट एक लीव कर सकते हो, बिकॉज वो लोग प्री के हिसाब से नहीं पूछ रहे हैं।